हेलो फ्रेंड, मैं हूं मानिक पाइक, एक प्रोफेशनल डिजिटल मार्केटर हूं, जहां पर आपको S S M P P C, Google ads, इसके साथ साथ आपको वेबसाइट डिजाइन और डेवलपमेंट मार्केटिंग सीखने को यही क्लास पे आपको सारे के सारे मिल जाएंगे ये चैनल के अंदर। और आज जो मेन टॉपिक है गूगल एड ग्रुप। ये गूगल एड ग्रुप को आपको पूरा समझना होगा, क्योंकि मैं आपको पिछले वाला वीडियो के अंदर मैंने बताया है कि सारे के सारे जो एड कैंपेन का जो लॉजिक है, एड कैंपेन चलता है, कीवर्ड सिलेक्शन करना है, उसको मॉनिटरिंग करना है, उसको कॉपी बनाना है, उसको ए बी टेस्टिंग करना है, ये सारे के जो मामला है ये एड ग्रुप के ऊपर ही चलता है। अगर आपका एक अच्छा से अच्छा ऐप आप एक एड ग्रुप क्रिएट करते हो तो गूगल पे आपको एड सबसे ज्यादा अच्छा चलता है और आपको प्राइस भी लो कॉस्ट में आता है। तो सबसे ज्यादा परफॉर्मेंस आपको गूगल एड के ऊपर करना चाहिए, तो एड ग्रुप भी आपको जरूर ध्यान देना चाहिए। और ये 41 सीरीज है और आप सीख रहे Google ads tutorial in Hindi class, जो Google new ads campaign, right, कैसे क्रिएट करेंगे ये सारी चीज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। पर अगर आप पहले बार ये वीडियो के अंदर आए हो तो प्लीज आप सब्सक्राइब या बेल बटन, ये दोनों भी आप घंटा बटन दबा दीजिए। और आप देख सकते हो कि यहाँ पर आपको पूरा का पूरा डिजिटल मार्केटिंग के वीडियो आपको step by step per day मिलता रहेगा, राइट। तो चलिए एड ग्रुप को लेकर बात करेंगे, पर बात करने से पहले आपको थोड़ा सा एक सर्च इंजन के ऊपर आपको देखना होगा। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर लिखना चाहता हूँ कि Google sorry personal loan, okay, तो ऑनलाइन पर्सनल लोन, तो ये जब भी हम लिखेंगे तो आप देखिए यहाँ पर कुछ ऐड आपको देखने को मिल रहा है। कैसे पता चलेगा कि एक्चुअली ये ऐड है? देखिए यहाँ पर एक एडी लिखा है, राइट। तो ये है आपके लिए ऐड कैंपेन के लिए गूगल आप गूगल आपको यही एडी लिखकर आपको दिखाता है और ये ब्लू वाला एक कलर की आता है, राइट। इसके बाद ये जो सर्विस आप देख रहे हैं ये ऑर्गेनिक सर्च है, राइट। तो फ्रेंड यहाँ पर हम ये डिस्कस करेंगे कि कैसे एक अच्छे से अच्छा एड ग्रुप करने से पहले एड कैसे काम करते हैं, राइट। तो आपने क्या सिलेक्ट किया, आपने लिखा ऑनलाइन पर्सनल लोन और आपको एक एड देखने को मिलेंगे, एक एड नहीं दो चार एड आपको देखने को मिलेंगे, राइट। तो आपने देखा कि पिछले वाला वीडियो के अंदर मैंने बताया कि एड ग्रुप इसलिए इंपॉर्टेंट है because इसके अंदर कीवर्ड, टेक्स्ट और लैंडिंग पेज आपको सेट करना होगा और यही तीनों चीजों के अंदर आपको सारे के सारे एड परफॉर्मेंस डिपेंड करता है। अगर आप एक अच्छे तरह कीवर्ड चूज करेंगे, आपको एड जो टेक्स्ट है वो बहुत अच्छा है, क्लिकेबल है और इंप्रेस भी लोगों को कर सकते हैं, तो आप ज्यादा से ज्यादा इसको फायदा ले सकते हैं। इसके बाद क्या है, इसके बाद इंपॉर्टेंट तो ये है कि ये तीनों चीज आपको सबसे ज्यादा ध्यान और आपको टाइम देना चाहिए एड ग्रुप के अंदर। आप जानते हैं कि गूगल एड कैंपेन चलाने के बाद आप एक एड ग्रुप क्रिएट कर सकते हो। तो मान के चले आपने कोई भी एड कैंपेन नहीं क्रिएट किया, इसीलिए आपको पहले बार एक एड कैंपेन क्रिएट करना होगा, राइट। एड कैंपेन क्लिक करने के बाद आपको न्यू कैंपेन मिल जाएंगे। इसके साथ साथ आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे जैसे sales, leads, web traffic, product, और एप्स, ब्रांड अवेयरनेस, ये सारे चीज। तो चलिए ये सारे चीज छोड़कर हमने create campaign without goal select करेंगे और इसके साथ साथ आपको सास जो है सिर्फ के सिर्फ आप अगर सास रिजल्ट के अंदर दिखाना चाहते हो तो ये आपको क्लिक करना होगा। वेबसाइट क्लिक करने के बाद आपको मैं यहाँ पर लिखता हूँ कि चलिए मैं यहाँ पर एग्जाम्पल डॉट कॉम लिखना चाहूंगा, क्योंकि एच टी टी पी लिखने से मुझे बहुत टाइम चला जाएगा, इसलिए मैंने फॉर एग्जाम्पल शॉर्ट फॉर्म में लिखूंगा E X M P L E example, okay, E X M A example, sorry पता नहीं, चलो कोई भी हो, example dot com, okay, example dot com ये मैंने लिख दिया। और ये वेबसाइट विजिट के लिए मैंने एड कैंपेन चला रहा हूँ, राइट। सो फ्रेंड यहाँ पर आप कंटिन्यू दबा दीजिए। कंटिन्यू दबाने के बाद आपको क्या आ जाएगा, आपको एक कैंपेन नेम लिखने को बोलेंगे, राइट। तो कैंपेन नेम आप कुछ भी दे सकते हैं, आपको जो रिलेवेंट लगता है। तो चलिए मैंने यहाँ पर my first my F I R S T first ad test, ये टेस्ट है, टेस्ट के लिए बनाई जा रहा हूँ और ये कैंपेन वन है, राइट, कैंपेन वन, राइट। इसके बाद हम क्या लिखेंगे, इसके बाद हम छोड़ देंगे क्योंकि जो सास नेटवर्क है वो नहीं, सिर्फ हम गूगल पे दिखाना चाहते हैं, राइट। तो गूगल के अंदर दिखाना चाहते हैं, लैंग्वेज आपको जो भी है आप बाय डिफॉल्ट रहने दीजिए बेसिक लेवल के। अगर आप कोई कैंपेन यूआरएल या डायनेमिक ऐड चलाना चाहते हो तो ये पूरा डिटेल्स मैंने आ, मेरा पिछले वीडियो के अंदर सारे के सारे वीडियो मैंने इसके अंदर दे चुका हूँ। अगर आप चाहे तो यहाँ पर आप चेक करके भी आप देख सकते हो कि यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा आपको गूगल एड्स नहीं तो आपको इंस्टाग्राम मार्केटिंग ये सारे चीज आपको मिल जाएंगे। तो प्लीज यहाँ पर आप चेक कर लीजिए सेट डेट ये सारे चीज, राइट। इसके बाद लैंग्वेज में यहाँ पर दे देता हूँ, मेरा बजट जो है मैंने फिफ्टी थाउजेंड कर दिया एग्जाम्पल के द्वारा। आप चाहे इतना पैसा मेरा पास नहीं है फिर भी मैंने दे दिया। अगर आपको पास दस हजार, पंद्रह हजार या बीस हजार या एक लाख भी है तो आप यहाँ पर दे सकते हो, राइट। आप पहले बार एड कैंपेन क्रिएट कर रहे हो तो प्लीज सिर्फ क्लिक के लिए आपका पैसे बीट कीजिए और पर क्लिक के लिए आप मिनिमम मैक्सिमम ट्वेंटी करके दे दीजिए। जो रिलेवेंट कीवर्ड के हिसाब से आपको प्राइस आता है वो प्राइस आप सिलेक्ट कीजिए। अगर आपका मिनिमम मैक्सिमम सीपीसी क्लिक जो है कॉल पर क्लिक ये प्राइस अगर सौ रुपए होता है तो आप जरूर एक सौ बीस रुपए या एक सौ थर्टी रुपए, वन थर्टी रुपीज आप रखिए। वो डिपेंड करता है आपका कीवर्ड का प्राइस क्या है, राइट। इसके बाद आपको मैं साइट लिंक ये सारे चीज मैं छोड़ना चाहता हूँ और बस मुझे क्या करना है, सेव एंड कंटिन्यू करना है। तो कैंपेन नेम बन चुका है, राइट। ये कैंपेन जब बन जाएंगे तब हम जाके सेट एड ग्रुप करेंगे, राइट। तो आप देख सकते हैं कि सेट एड ग्रुप, इसके बाद आपको कैंपेन बन चुका है। अगर, अगर बेसिकली यहाँ पर आप एड कैंपेन चलाना चाहते हो तो कोई बात नहीं, आप सिर्फ यहाँ पर आप लिख कर दे दीजिए। तो यहाँ पर मैंने सेव कर दूंगा, ठीक है। सेव करने के बाद फ्रेंड आप यहाँ पर भी मैंने सेव एंड कंटिन्यू दबाऊंगा।
सेव एंड कंटिन्यू। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको एक एड ग्रुप बन चुके हैं। तो सॉरी, मैं यहाँ पर तक, यहाँ तक मैं कैंसिल करना चाहता हूँ और एक कैंसिल करने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको एक एड ग्रुप बनाना चाहिए, राइट। तो ओवरव्यू पे आप जाएंगे, राइट। ओवरव्यू के जाने के बाद आपको एक कैंपेन शो हो, होने लगेगा। एक सेकेंड फ्रेंड, मैं यहाँ पर जाऊंगा क्योंकि आपको भी ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है। माय फर्स्ट एड कैंपेन ये क्लिक करूंगा और क्लिक करने के बाद जो है ये आप देख सकते हैं, राइट। इसके बाद चला जाता है फ्रेंड, थोड़ा सा टाइम दीजिए। ओके सो फ्रेंड, आप देख सकते हो कि यहाँ पर आपको कैंपेन मिल जाएंगे। कैंपेन जब my first ad test campaign ये मिलने वाला है तब जाके आप एक एड ग्रुप क्लिक कर लीजिए, राइट। तो अगर आप एड ग्रुप क्रिएट करेंगे तो यहाँ पर आप चाहे तो प्लस क्लिक करके आप एड ग्रुप बना लीजिए। तो यहाँ पर आपको जो सिलेक्टेड एड ग्रुप है ये क्लिक करने के बाद आपको सामने में एक एड ग्रुप क्रिएट करने को बोलेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर एडिट करके भी कर सकते हैं, चाहे तो यहाँ पर क्रिएट एड ग्रुप एक क्लिक कर लीजिए, राइट। और ये एड ग्रुप करने के लिए आपको सिर्फ एड ग्रुप का जो रिलेवेंट है वो आप लिख लीजिए। तो चलिए मैं यहाँ पर ऑनलाइन होम पर्सनल लोन के लिए मैं एड कैंपेन क्रिएट करना चाहता हूँ, तो ये मैंने कॉपी कर लिया, राइट। तो अगर आपको एड ग्रुप के कोई रिलेटेड कीवर्ड है तो आप वो दे सकते हैं। और ये एड ग्रुप का जो है ये वन है, राइट, और ये फास्ट है, F I R S T, first test, right. So friend, आप देख सकते हो कि मेरा एड ग्रुप का जो फर्स्ट नेम है वो मैंने फर्स्ट एड कैंपेन के लिए रखा हूँ और मैंने टेस्ट पर्पस के हिसाब से मैं आपको सिखा रहा हूँ, इसलिए मैंने एड ग्रुप का नाम दे दिया। और ये जो कीवर्ड है आप यहाँ पर एक पर्सनल की कीवर्ड जो है ऑनलाइन पर्सनल लोन ये रखा आपने और ये मेरा एड ग्रुप के है। अब बारी आती है कि एड ग्रुप का नाम आपने डिसाइड कर लिया, अब यहाँ पर आपको कीवर्ड चूज करना होगा, राइट। तो कीवर्ड चाहे तो आप बाय डिफॉल्ट अगर आपको ब्रेनस्टॉर्म की अगर आपको खुद को लगता है कि मैं कुछ कीवर्ड दे सकते हो तो आप यहाँ पर दे सकते हैं। अगर बाय डिफॉल्ट आपको कीवर्ड की कुछ रिलेटेड चाहिए, इंफॉर्मेशन कीवर्ड आइडिया आपको चाहिए, तो आप यहाँ पर क्लिक करके भी आप कर सकते हैं। तो आप जब भी ऑनलाइन पर्सनल लोन करेंगे तो आपको साथ में ऐसा ही बहुत सारे लोन्स की कीवर्ड आपको आ जाएगा, राइट। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप जो आपको अच्छा लगता है personal loans app, loans, consumers loan, low personal rate, यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको सामने में और एक ऐड चलाया जाएगा। तो चलिए यहाँ पर आपको क्विक लोन, तो क्विक लोन आ जाएंगे, तो ये सारे चीज तो ये कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पर आपको जितना सारे आपको बिजनेस के रिलेटेड और रिलेवेंट लगता है वो आप एड कैंपेन लगा सकते हो, राइट। इसके बाद आप दे दीजिए पर्सनल लोन इंटरेस्टेड। तो चलिए मैंने ये तीनों कीवर्ड में रखना चाहता हूँ, आप चाहते हो यहाँ से आपको जितना सारे कीवर्ड चाहिए आप वो ले सकते हो, राइट। पर एक चीज आपको याद रखना होगा कि कोई भी एड कैंपेन चलाने से पहले अगर जो कीवर्ड आप सिलेक्ट कर रहे हो वो कीवर्ड की इंफॉर्मेशन जरूर आपका लैंडिंग पेज या आपका वेबसाइट के अंदर होना जरूरी है, क्योंकि गूगल ये मानता है आप फ्रॉड टाइप की एड कैंपेन क्रिएट नहीं कर रहे हो, एकदम एग्जैक्टली हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट एड कैंपेन क्रिएट कर रहे हो, बिकॉज आपकी जो रिलेवेंट कीवर्ड और आपको जो लैंडिंग पेज है वो एकदम मैच हो जाता है, राइट। यहाँ पर देखिए ये एड कैंपेन क्रिएट करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू कर दीजिए, क्योंकि मैंने बताया कि एड ग्रुप की इंफॉर्मेशन हमको सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर जो फाइनल यूआरएल दे रहे वो आप दे दीजिए। तो exam P L E dot com, example dot com मैंने दे दिया। और मैं आपको टाइम सेव करने के लिए बस मैं कोई भी एक ले लूँ, बस 50%, तो मैं ये, मैं ये लेना चाहता हूँ, राइट। तो ये सारे चीज मैं ये सारे चीज मैं लेना चाहता हूँ, राइट। और एक एड कैंपेन मैं यहाँ पर क्रिएट करना चाहता हूँ। आप जानते हो कि यहाँ पर मिनिमम आपको 30 कैरेक्टर लिखने को देंगे, तो इससे सबसे अच्छा है कि आप 30 कैरेक्टर के अंदर रखिए आपका एड और आप सेकेंड वाला एड के अंदर आप डाल दीजिए, राइट। इसके बाद अगर आपको कोई बिजनेस नेम है तो आप देख सकते हैं, अगर आप चाहे कि नहीं मुझे बिजनेस नेम नहीं देना है तो आप चाहे तो ऐसा ही आप दे सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर एग्जाम्पल डॉट कॉम देना चाहता हूँ। मेरा website E X A M P L E dot com, right. तो ये एग्जाम्पल डॉट कॉम है। अगर आपको लगता है कि कोई भी जैसे नेट मीडिया डॉट कॉम कुछ भी हो तो आप देख सकते हैं। इसके बाद आता है पाथ। फ्रेंड, ये लोगों को देखने में लगेंगे कहा जैसे पर्सनल पाथ, ये जो आप देख रहे हैं ना, ये सारे अप्लाई ऑनलाइन, ये सारे चीज, तो आप ये पाथ आप डिसाइड कर सकते हो, क्योंकि देखने में भी आपको ऐसा ही मिलेंगे। पाथ को भी एक लिमिटेड होता है, 15 कैरेक्टर के अंदर आपको होना चाहिए, राइट। इससे ज्यादा आप नहीं क्रिएट कर सकते हो। अरे मिनिमम आपको 2 पाथ होगा। तो आप देखिए अप्लाई ऑनलाइन, ये सारी चीज आप कर सकते हो। अगर आप चाहे तो यहाँ पर भी आप ऑनलाइन लिख सकते हो, और ये अगर आप ना दे तो कोई बात नहीं फ्रेंड, आप ऐसा भी करके अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। इसके बाद आता है डिस्क्रिप्शन, राइट। डिस्क्रिप्शन आपको कीवर्ड रिलेवेंट भी होना चाहिए। तो चलिए मैं यहाँ पर छोटा सा एक डिस्क्रिप्शन लोन जो है मैं यहाँ पर क्रिएट करके यहाँ पर देना चाहता हूँ। तो देखिए सारे के सारे मुझे यहाँ पर चलाया। अब मैं यहाँ पर डन कर सकता हूँ, चाहे तो अब आपको कोई ऐसे ट्रैकिंगेबल टेम्पलेट है तो आप वो कर सकते हैं, फाइनल सरफेक्स है तो वो कर सकते हैं। तो इतना तक हम टेस्ट करने देंगे। और आपको जो ऐड है मोबाइल पे देखने के ऐसा ही होंगे, अगर आप डेस्कटॉप में चलाएंगे तो आपको ऐसा ही होगा, राइट। इसके बाद आप सेव कर दीजिए, राइट। सो फ्रेंड आप देख सकते हो कि आपको ऐड हो गया। अब इसके बाद चाहे अगर आप चाहते हो कि ईएमआई कैलकुलेटर, जीरो पेमेंट, ये सारा चीज आप करना चाहते हो तो ये भी आप कर सकते हो। इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको साइट लिंक एक्सटेंशन पे जाना होगा और इसके बाद आप एक न्यू साइट लिंक एक्सटेंशन जो है वो आप बना लीजिए, राइट। तो चलिए मैं यहाँ पर ये एक कॉपी कर लेता हूँ आपको टाइम सेव करने के लिए। टाइम सेव करने के लिए मैंने यहाँ पर दे दिया और कोई भी आप फॉर एग्जांपल गूगल डॉट कॉम दे देता हूँ, राइट।
यहाँ पर भी गूगल डॉट कॉम। आपको अगर कोई भी रिलेवेंट लगता है कि हाँ ये मेरा लिए रिलेवेंट है तो आप वही यूआरएल डाल दीजिए। जैसे मैं सेकेंड एक्शन के कीवर्ड ये 25 कैरेक्टर के अंदर, तो आप चाहे तो यहाँ पर दे सकते हैं। तो चलिए मैंने यहाँ पर ए भी डाल दिया, राइट। आप ऐसे दोबारा भी रिपीट कर सकते हो। अरे सेव कर दीजिए, सेव एडिशन कंटिन्यू, ठीक है। ये कंटिन्यू करने के बाद आपको एक प्रीव्यू ऑप्शन देखने को मिलेंगे। जैसे प्रीव्यू आप प्री प्रीव्यू करेंगे तो आपको डेस्कटॉप के अंदर आप देख सकते हो कि ऐसे ही तरीके से आपको मिल जाएंगे फॉर, राइट। तो ये सारे चीज आप कर सकते हो, राइट। इसके बाद आप सेव एंड कंटिन्यू कर दीजिए। सेव एंड कंटिन्यू करने के बाद आपको सामने में एड ग्रुप बन चुका है, राइट। सो फ्रेंड, ये आपको एड ग्रुप आपको क्लिक और आप जो एड कैंपेन चला रहे हैं स्टैंडर्ड है। तो आपने सीख लिया कि एड ग्रुप कैंपेन कैसे क्रिएट करना चाहिए, उसके अंदर कैसे कीवर्ड डालना चाहिए और आपको कीवर्ड रिसर्च भी कैसे करना चाहिए। ये सारी चीज आपको और भी वीडियो के अंदर आपको स्टेप बाय स्टेप मिल जाएंगे। इसके बाद जो वीडियो है वो प्लीज आप देख लीजिए, इसके अंदर और भी सारे डिटेल्स एड ग्रुप के अंदर मैं डिस्कस करूंगा। Thank you so much friend, अपनी इंपॉर्टेंट टाइम दिया और इतना लंबा टाइम देने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। जैसे आप लोग मुझे इतना मोहब्बत देते हो, इतना प्यार देते हो, इतना दिल से ये वीडियो देखते हो, सबसे बड़ी खुशी मुझे यहाँ पर आते हैं। और मैं ऐसा ही कोशिश करूंगा एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन देकर आपको ट्यूटोरियल क्लास शेयर करने के लिए। थैंक यू फ्रेंड, मिलते हैं नए एक वीडियो के साथ। तब तक आप हैप्पी रहिए, खुशी रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।